Hello dear students, welcome to our channel Educational Goal. और आज के इस वीडियो में class 11th की हिस्ट्री का पेपर हम सोल्व करेंगे। तो इससे पहले एक ज़रूरी बात कि जिन्होंने भी हमारे चैनल Educational Goal को सब्सक्राइब नहीं किया तुरंत सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, सबसे पहले सही विकल्प है, मेसोपोटामिया के लोग किस प्रकार किस पर लिखा करते थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा मिट्टी की पट्टिका, ठीक है। फिर अगला है, रोम में गणराज्य की स्थापना कब हुई? तो इसका उत्तर हो जाएगा 509 ईसा पूर्व, ठीक है। अगला है, मोहम्मद साहब की मक्का से मदीना जाने की घटना कहलाती है, तो इसको कहते हैं हिजरा, ठीक है। अगला है, निम्न में से किस विद्वान को मानवतावाद का पिता कहा जाता है? तो पेट्रार्क को कहा जाता है, ठीक है। फिर अगला है, सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा हम्फ्री डेवी, ठीक है। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अब रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला प्रश्न है, मेसोपोटामिया की कीलाकार लिपि को रिक्त स्थान ने सबसे पहले पढ़ा था। तो ये उत्तर हमें मिला नहीं है, इसलिए हम छोड़ रहे हैं इसको आपके लिए कि आप अपने स्तर से ढूंढ के लिखें, ठीक है। हम आपको गलत नहीं बना, बताना चाहते। रोमन साम्राज्य की स्वर्ण मुद्रा रिक्त स्थान थी तो आरियस थी, ठीक है। इसमें क्या जाएगा? आरियस, ठीक, आरियस। अगला है, पैगंबर मोहम्मद की शिक्षाएं इस्लाम धर्म ग्रंथ कुरान से प्राप्त होती है। इसका उत्तर हो जाएगा कुरान, ठीक है, कुरान। अगला है, जर्मनी में धर्म सुधार आंदोलन के प्रणेता कौन थे? तो मार्टिन लूथर। क्या जाएगा इसमें? मार्टिन लूथर, ठीक है। अगला है, क्लोरीन नामक रसायन का आविष्कार कार्ल विल्हेम शिले, मैं नाम लिख देता हूं, कार्ल विल्हेम शिले ने किया था, ठीक है। तो ये आपके रिक्त स्थान हो गए। अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे सही जोड़ी है। तो देखिए, सबसे पहले है अगस्टस। तो ये कौन था? प्रथम रोमन सम्राट था, ठीक है। तो प्रथम रोमन सम्राट। प्रथम अफीम युद्ध, तो इसका उत्तर हो जाएगा अठारह सौ उनचालीस से अठारह सौ बयालीस, ये इसका उत्तर। कानागावा की संधि, तो इसका उत्तर हो जाएगा जापान और अमेरिका।
ठीक है। ग्राहम बेल, तो ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार किया था, ठीक है। और टेरा नलिस ऐसी भूमि जिसका कोई स्वामी नहीं है, ठीक है। तो ये आपकी सही जोड़ी हो गई। आगे देखते हैं, आगे है निम्नलिखित वाक्यों में सत्य असत्य लिखिए। तो देखिए पहला है मेसोपोटामिया की सभ्यता सिंधु नदी के किनारे विकसित हुई थी, तो ये असत्य बात है। जूलियस सीजर यूनान का महान शासक था, सत्य है। पुनर्जागरण का आरंभ सर्वप्रथम इटली में हुआ, ये भी सत्य है। एबोरेजिन ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों को कहा जाता है, ये भी सत्य है। नानकिंग की संधि चीन और ब्रिटेन के बीच हुई थी, ये भी सत्य है, ठीक है। तो सिर्फ एक ही इसमें असत्य है। अगर आपको किसी उत्तर पर संदेह हो रहा है तो फिर आप अपने स्तर से देखना, ठीक है। हमने पूरी कोशिश करी है। अब देखिए निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर एक शब्द या एक वाक्य में लिखिए। सबसे पहला प्रश्न है पोप कौन कहलाते हैं? तो ये देखिए पोप रोमन कैथोलिक चर्च के सर्वोच्च धर्मगुरु, रोम के बिशप एवं वेटिकन के राज्य, राज, राज्याध्यक्ष को पोप कहते हैं। पोप का शाब्दिक अर्थ पिता होता है, ठीक है। ये पोप की परिभाषा हो गई। अब अगला प्रश्न है हज क्या है? फिर है दंड मुक्ति पत्र किसने जारी किया था? नेटिव का क्या अर्थ है? सर्फ किसे कहा जाता है? सभी को उत्तर में दे रहा हूं एक साथ। तो ये देखिए हज एक इस्लामी तीर्थ यात्रा और मुस्लिम लोगों का पवित्र शहर मक्का में प्रतिवर्ष होने वाला विश्व का सबसे बड़ा जमावड़ा है। यह तीर्थ यात्रा इस्लामी कैलेंडर के बारहवें और अंतिम जिल महीने जिल हिज्जाह की आठवीं से बारहवीं तारीख तक की जाती है, ठीक है। उसके बाद है अगला कि दंड मुक्ति पत्र लियो दशम पॉप ने जारी किए थे, ठीक है। अब नेटिव शब्द का क्या अर्थ है? तो नेटिव मूल बासिंदा, मतलब नेटिव का मतलब होता है मूल बासिंदा, ऐसा व्यक्ति जो अपने मौजूदा निवास स्थान में ही पैदा हुआ था। बीसवीं सदी के आरंभिक वर्षों तक यह पद यूरोपीय लोगों द्वारा अपने उपनिवेशियों के बासिंदों के लिए इस्तेमाल होता था। और देखिए नीचे पांचवा प्रश्न, सर्प किसे कहा जाता था? तो सर्प दासों को कहा जाता था। तो ये हमने सभी आपके जो छोटे-छोटे प्रश्न ऑब्जेक्टिव हैं सब करवा दिए हैं। Thanks for watching this video.